साथियों नमस्कार। साथियों, यूरोप के एक देश यूके में इलेक्शन हुए हैं और यूके में इस बार देवर जी हार गए हैं, सॉरी ऋषि सुनक जी हार गए हैं। मैं फ्लो फ्लो में गलत बोल जाता हूँ। तो आपको पता हो, ऋषि सुनक जिस पार्टी से लड़ रहे थे उस पार्टी का नाम है कंजर्वेटिव पार्टी, और जो पार्टी जीती है उसका नाम है Labour Party. पिछले चौदह साल से लगभग लगभग वहां पर कंजर्वेटिव पार्टी का ही शासन था, लगभग दो हज़ार दस से। उस पार्टी के इतने लंबे शासन के कारण प्लस उनकी कुछ पॉलिसीज के कारण, बार बार उनके प्रधानमंत्री बदले जाते हैं इसके कारण, और साथ में इमिग्रेशन के मामले को लेकर के लोगों ने ऋषि सुनक को इस बार सत्ता से बाहर कर दिया है। जो Labour Party जीती है उसको बोला जाता है कि ये लेफ्ट पार्टी है, लेफ्टिस्ट विचारधारा इसकी है, और जो कंजर्वेटिव है उसको राइटिस्ट पार्टी बोला जाता है। यूरोप में लेफ्ट और राइट पार्टी का चक्कर दूसरा है, इंडिया वाला नहीं है। इंडिया में जैसे बोल दिया जाता है कि लेफ्टिस्ट हैं राइटिस्ट हैं, वो राइटिस्ट वाला वैसा नहीं है। वहाँ वहाँ राइटिस्ट का मतलब है कि काले और गोरे में भेद करना, ये ब्लैक्स हैं इनको थोड़ा दूर रखो, ये बाहर से लोग आए हुए हैं इनको थोड़ा दूर रखो, इन सबको बाहर भेज दो, ऐसे करके बातें करी जाती हैं। इंडियंस भी वहां पहुंच जाएंगे तो चमड़ी गोरी न होने के कारण इनके साथ भी भेदभाव किया जा सकता है। ऐसी विचारधारा कंजर्वेटिव पार्टी की होती है। यहाँ पर राइटिस्ट का मतलब ये होता है। तो अगर वहां पर राइटिस्ट पार्टी जीत जाए तो भारतीयों को ज्यादा खुश होने की जरूरत नहीं होती। इसलिए ऋषि सुनक हारे हैं तो कहीं ना कहीं भारत के लिए फायदेमंद भी हो सकता है। आप ये ना समझें कि सब कुछ नेगेटिव ही जाता है। माना कि वो भारत को ही कहीं ना कहीं भारत की रिश्तेदारी में वो हैं, बट जब वो ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर होते हैं तो ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर के तौर पर सोचना पड़ता है। बहरहाल अब जो जीते हैं उनका नाम है कीर स्टारमर। ये लगभग लगभग अभी भी काउंटिंग जारी है, साढ़े छह सौ सीटों में से करीब करीब चार सौ सीट जीत चुके हैं, और जो ऋषि सुनक की पार्टी है वो अभी एक सौ दस सीटों के आसपास चल रही है। और ऋषि सुनक ने पब्लिकली आके बोल दिया है कि मैं अपनी हार को स्वीकार करता हूं और मैं मानता हूं कि हम हार गए। जी, ब्रिटेन में या यूके में ऐसा कभी नहीं हुआ कि कोई एक पार्टी चार बार से ज्यादा या पांचवी बार भी लगातार चुन के आई हो। जो ये इनकी ऋषि सुनक की पार्टी है कंजर्वेटिव, ये दो हज़ार दस में, दो हज़ार पंद्रह में, दो हज़ार सत्रह में, दो हज़ार उन्नीस में चार बार चुन के आ चुकी है, इसलिए पांचवी बार नहीं आनी थी, ऐसा वहां का ट्रेंड कहता है। लोग पक भी जाते हैं काफी लंबे समय से। और आपने सुना होगा कि ऋषि सुनक ने कुछ समय पहले बोला था कि जितने भी अफ्रीका से ये लोग आए हैं जो यहाँ पर आकर अपनी जनसंख्या बढ़ा रहे हैं, हमारी डेमोग्राफी बिगाड़ रहे हैं, इन सबको प्लेन में भर के मैं वापस भेज के आऊंगा और इनको अफ्रीका भेजूंगा। ये सब बातें लोगों को आहत कर रही थी, क्योंकि लोगों को वहां पर लगता है कि हम तो भैया बड़े ह्यूमन राइट्स के रक्षक हैं, जो भी आ रहा है आता जाए, चाहे इस्लामिक कंट्री से आए चाहे अफ्रीका से आए, हम सबको संभालेंगे। यूरोपियंस की ये माइंडसेट है। लेकिन ऋषि सुनक को लगता था कि जो बाहर से यहाँ पर लोग आकर के बढ़ते जा रहे हैं वो हमारी डेमोग्राफी को, हमारी जनसंख्या अनुपात को बिगाड़ रहे हैं और वोटिंग राइट्स पर भी फर्क पड़ रहा है। इसलिए ऋषि सुनक ने कदम उठा लिया था, लोगों को पसंद नहीं आया। साथ ही जो ऋषि सुनक की पार्टी है कंजर्वेटिव पार्टी, इस पार्टी के जो पहले प्राइम मिनिस्टर थे 2019 में जीत के आए थे, आपको अगर याद हो, उनका नाम था बोरिस जॉनसन। बोरिस जॉनसन पर भी ये आरोप था कि जब कोरोना चल रहा था तो वो पार्टीज कर रहे थे, पैसा खर्चा कर रहे थे, पैसा कहाँ से आया, तो एक भ्रष्टाचार का भी कहीं ना कहीं आरोप लग रहा था। साथ ही कोरोना काल में जब पूरी इकोनॉमी डूब रही थी, उस समय इकोनॉमी को ऋषि सुनक ने किस तरह से बाहर निकाला और यूके की इकोनॉमी को बेहतर जगह पर लेकर के गए, इस बात पर भी लोग वहां के काफी खुश थे और ऋषि सुनक को इसलिए ही बाद में पीएम बनाया गया था। लेकिन ऋषि सुनक ने हाल फिलहाल के दिनों में वहां पर टैक्स के रेट बढ़ा दिए, लोगों पर टैक्स का बोझ पड़ने लगा और किसी भी देश में अगर टैक्स के रेट बढ़ा दोगे तो सबसे पहले आपकी सत्ता जाएगी। ऋषि सुनक को लगा कि जो यूरोप में मंदी आ रही है, क्योंकि रशिया से जो गैस और तेल आ रहा था वो तो बंद हो गया, यहाँ के बराबर आ रहा है, अब हमें गैस और तेल अन्य देशों से लेने पड़ रहे हैं, अरब कंट्री से लेने पड़ रहे हैं, गैस और तेल महंगे आ रहे हैं क्योंकि शिप से मंगाना पड़ता है। इसकी वजह से जो भी अर्थव्यवस्था गैस और तेल पे आधारित है उनसे रिलेटेड सारे प्रोडक्ट महंगे हो रहे हैं। भाई आप अगर कहीं फैक्ट्री से कोई सामान मंगाओगे तो ट्रक के जरिए ही तो आएगा या किसी और ट्रांसपोर्ट के जरिए आएगा, और अगर तेल और गैस महंगा होगा तो ट्रांसपोर्टेशन महंगा होगा, ट्रांसपोर्टेशन महंगा होगा तो महंगाई आ जाएगी। उस महंगाई से निपटने के लिए इन्होंने टैक्स बढ़ा दिए, उस टैक्स का सीधा प्रभाव पड़ा कि इनकी सत्ता चली गई। ये सारी बातें देखने को मिली। प्लस लोग इस बात से भी परेशान थे कि इनकी पार्टी में क्या एक पाँच साल में चार प्रधानमंत्री बदल गए, ये सब हमको नहीं चाहिए, हमको चाहिए स्टेबल और एक फर्म प्राइम मिनिस्टर। इसलिए वहां पर ऐसा देखने को मिल रहा है। हालांकि अभी गिनती जारी है, लेकिन कितनी भी गिनती चली जाएगी तो ये 125 के आसपास पहुंच जाएंगे, ये हो सकता है 412, 413 के आसपास पहुंच जाए, इससे ज्यादा कुछ होगा नहीं इसमें अंतर। अब अगर बात करी जाए कि ठीक है ये आपकी बात सही है, वहां दो ही पार्टी हैं और पार्टीज नहीं है क्या? पार्टीज वहां और भी हैं, जैसे कंजर्वेटिव और लेबर, जैसे ये हो गया बीजेपी और कांग्रेस। पर इसका मतलब ये नहीं है कि भारत में और पार्टीज नहीं है, और भी पार्टीज होती है, पर इनको ना के बराबर सीटें मिलती है, ना कोई ज्यादा खास प्रभाव पड़ता नहीं है। पिछले 200 साल से यही दो पार्टीज वहां पर अपना प्रभाव छोड़ती आई हैं और एक के बाद एक यही आती रहती हैं, कभी कोई कभी कोई कभी कोई कभी कोई। 2019 में जब बोरिस जॉनसन की अध्यक्षता में चुनाव लड़ा गया था तब साढ़े छह सौ में से 650 सीट्स में से तीन सौ पैंसठ सीट इन्होंने जीती थी। यूके में आपने देखा होगा जो सीटों का वितरण है वो कुछ इस प्रकार से रहा था, जिसमें जो नीला वाला रंग है ये कंजर्वेटिव को दर्शाता है, लाल वाला रंग है ये Labour Party को दर्शाता है। 2019 का रिजल्ट है। जब हम यूके की बात करते हैं तो यूके का मतलब सिर्फ इंग्लैंड नहीं होता, यूके का मतलब होता है ये हरे रंग का जो पोर्शन है, आइलैंड है, इंग्लैंड, वेल्स, स्कॉटलैंड और नॉर्दर्न आयरलैंड, इन चारों को मिला दें तो यूके बनता है। और अगर इसको हटा दें, इन तीनों को मिला करके देखें तो ये आपका ब्रिटेन बनता है। और अगर इनको भी हटा दें, सिर्फ और सिर्फ इसकी बात करें ग्रीन कलर वाले की, तो ये इंग्लैंड है। ये तीनों में अंतर है, हम पहले भी एक शॉर्ट्स में इसका डिस्कशन कर चुके हैं। तो अब देखना यह है कि भारत के साथ रिश्तों पर क्या असर पड़ेगा। आज की डेट में यूरोप में अगर देखा जाए तो इटली में Right Wing की पार्टी है Georgia meloni, फ्रांस में अभी आ, सेंटर की पार्टी है, वो जो अपने आप को इमानुएल मैक्रो है सेंटर का मानते हैं, लेकिन वो चाहते हैं कि सेंटर की ही बनी रहे, कोई Right wing ना आ जाए, क्योंकि उनको लगता है कि Right wing की अगर पार्टी आ गई तो लेफ्ट और राइट हो जाएगा बहुत तगड़े तरीके से, ऐसा उनको लगता है। यूके में भी Right wing की थी और यूरोपियन यूनियन का जो इलेक्शन हुआ था अभी पूरे यूरोप के सभी देशों का मिलकर के जो इलेक्शन होता है उनके संघ का, यूरो, यूरोपियन यूनियन का, उसमें भी Right wing का दबदबा रहा है। तो पूरे यूरोप में जहां हर जगह राइट और राइट है, वहां पर अब लेफ्ट आया है यूके में। देखना दिलचस्प होगा कि आगे कहानी क्या रहती है। भारत के साथ संबंध अच्छे होंगे, भारत के लोगों को वहाँ अब रेस्पेक्ट मिलेगी और अच्छा उनका जो है वहाँ पर उनको व्यवहार देखने को मिलेगा। साथ में भारत के साथ रिलेशंस पहले से इम्प्रूव होने के चांसेस हैं, क्योंकि हम लोग उनके साथ ट्रेड डील करना चाह रहे हैं, हो सकता है अब हो जाए। और इस पर काफ़ी ज़्यादा ध्यान इस चीज़ पर भी दिया जाएगा कि इन्वेस्टमेंट जो पहले हो रहा था उस पर कितना प्रभाव पड़ता है, क्योंकि लगता है कि इन्वेस्टमेंट भारत में अब कम होगा, इसलिए ट्रेड डील कर लेंगे वो लोग। क्योंकि इन्वेस्टमेंट का जो कॉन्सेप्ट है ये वो लोग फॉलो करते हैं जो कैपिटलिस्ट माइंडसेट को फॉलो करते हैं, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, जो कहते हैं पैसा लगाओ पैसा बनाओ, पैसा लगाओ पैसा बनाओ, प्राइवेटाइजेशन, पैसा, अमेरिका वाला जो माइंडसेट है, वो कैपिटलिज्म वाली जो विचारधारा है ये इसकी थी कंजर्वेटिव पार्टी की, Right wing पार्टी की, अभी तो चली गई। अब जो आई है इसकी है सोशलिज्म वाली, सब कुछ सरकारी होना चाहिए, सब कुछ अपना होना चाहिए, अपना होना चाहिए। तो हो सकता है कि सब कुछ अपना करने के चक्कर में ये इन्वेस्टमेंट पर ज़्यादा ध्यान ना दें भारत में, हो सकता है। और बाकी भाई नेता के ऊपर डिपेंड करता है कि नेता की आइडियोलॉजी क्या है, तो ये प्रभाव पड़ेगा। अब देखने लायक ये होगा कि यूएस के इलेक्शन रिजल्ट कैसे रहते हैं। यूएस में अगर डोनाल्ड ट्रंप जीत गए तो यूके को भी भारत के फेवर में होना पड़ेगा, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप कहीं ना कहीं भारत के साथ ठीक रहता है उनका मामला। और अगर यूएस में बाइडन जीत गए तो यूके का व्यवहार भी थोड़ा सा अलग होगा भारत के प्रति। अब यूके कैसे रिएक्ट करेगा ये इस बात पर डिपेंड करेगा कि यूएस में इलेक्शन रिजल्ट क्या आते हैं। और यूएस का ट्रेंड देख के पता चल रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप आ सकते हैं। अब देखते हैं आगे क्या होता है, कोई अपडेट आएगी तो हम डिस्कस करेंगे। साथ में हमारा एक चैनल है पॉलिटिकल अफेयर Insights, इसको सब्सक्राइब करना न भूलें, हमें आपके सपोर्ट की आवश्यकता है। नमस्कार।